नमस्ते फ्रेंज मैं आपको मैं फेस्बुक लाइब में आया हूं मुझे एक वेरी इंपोर्टन पॉइंट रेस करना था कल मुझे शायद दो बुजे मेवार्पमार्जमात्या का फोन आया और उन्होंने कहा कि कि एंसी बाबु टागर जला में एक कोई प्रोग्राम कर रहा है और उनको काला जंडा दिखाया जा रहा है और उनके ओपर अटैक हो रहा है उस समय मुझे लगा कि ये ठीक नहीं है और मैंने इमीजिटली अपने जॉंपवजला के जो भी लीडर से उनको बोला जाके फाइंड आउट कीजिए और उसके बाद मैंने खुद तीम बार फोन किया और सिच्वेशन को डिफ्यूज कराया लेकिन मुझे एक चीज बेज़त करते हैं उनके उपर अटाइक करते हैं ये टॉलरेट नहीं होगा मैंने पहले भी दो बार वर्निंग दिया था आज मैं सबको बोलना चाहता हूं कि मैंने कह दिया है कि जिसने भी काला जंडा या स्लोगन उठाया डिस्ट्रप्ट करने का कोशिश किया प्रोग्र अवार रिजिग किया जाए और इनको ती प्रम ता में पोजिशन में दिया जाएगा यह मैंने बिल बॉल बी शर्व के लिप सेंडा रए करने के लिए और जो लो हैं उनका एक एक और बनना चाहिए है मैंने देखा है कि यह बहुत खराब कल्चर है जब मैं मिर्जा कथा गया था तो उस टाइम IPFT के लोग ने मुझे काला जंडा दिखाया जब पिजुश विश्वास कहीं गये थे उसके उपर अटैक हुआ जब मानिक सरकार कहीं गया था तो मानिक सरकार के उपर अटैक हुआ यह जो जिदेंदर चौधरी जब लोकसाभा एलेक्शन हो रहा था जिदेंदर चौधरी के उपर अंपी में अटैक हुआ यह जो पॉलिटिकल अटैक्स होता है यह काला जंडा का पॉलिटिक्स यह मैं इससे एकदम अग्री नहीं करता हूँ जब जिदेंदर चौधरी के उपर अटैक हुआ आइपी एफटी के लोग ने अटैक किया तो किसी ने अटैक्शन नहीं लिया जब मेरे उपर अटैक हुआ महानपूर में SDM के वहां में तो जो लोग ने यह गुंडा गर्दी किया उसको कुछ अक्शन पार्टी ने नहीं लिया जब बिजुश विश्वास के उपर अटैक हुआ तो किसी ने अटैक नहीं किया लिया सस्पेंट किसी को नहीं किया तीप्रा मौथा को मैंने पहले से जो दो-तीन लोग जो नए-नए आये हैं जो ट्रबल कर रहे हैं मैंने वोनिंग दिया था और कल क्यूंकि जो हुआ है ये मेरे लिए मुझे लगता है कि NC देपरमा भी तीप्रासा है मैं भी तीप्रासा हूँ और ये काला जंडा दिखा कर ये जो गंदा राजनीती हमने शुरू किया इसको बंद करने के लिए सबसे पहला कदम बुबागरा को ही निकालना पड़ेगा इसके लिए मैं इमिजिटली मैंने बोल दिया है कि जो लोग थे उसके पीछे they should be suspended और मुझे आज शाम तक रिप एस्पेंट किया जाना है और मैं दूसरे पार्टी को जो इन भी एक बात बोलना चाह रहा हूं कि ये शायद कभी होता नहीं यह तृप्रा का कल्चर नहीं था काला जंडा दिखाना एक दूसरे को गाली बखना रोकना ये तिप्रासा का कल्चर था ही नहीं यह कल्चर हमने लाया और आज उसी कल्चर के लिए ये प्रॉब्लम हो रहा है हमको भी सोचना चाहिए कि जब ये लोग ऐसा कुछ काम करें गलत काम तो इन लोगों की खिलाफ एक्षिन निया जाना चाहिए मैं फिर से सबको अपील करता हूँ कि अगर किसी ने ये नया रखम का राज़नीती का खिलाफ कुछ करने का कुशिश किया मुझे किसी का दरकार नहीं है अगर आप ने तिप्रा मौथा के नाम में कही में भी प्रॉब्लम किया you will be suspended ओर अगर आपको लगता है कि इसको खतम करना पड़ेगा, यह जो कल्चर आप लेके आ रहे हैं, यह हमारा तीप्रा सा कल्चर नहीं है, तो जैसे जिसने जम्पु जला में कल यह किया था हरकत, उनके खिलाफ अक्षिन होगा, अगर आज मैंने सुनाएं कि बेल बाड़ी में भी कुछ हो रहा है, मैंने सु तु बागरा का नाम को खराब करने का कोशिश मत करो, यह टाइम नहीं है, पॉलिटिकल रैलीज का, यह टाइम है, हम सब को एक होकर, ठांचा दिखाकर, करोना के खिलाफ लड़ने के लिए, टाइम है कि ग्रेटर तीप्रेलान का मुव्मिन रिलाउंच करने के लिए, यह धंदा करने के लिए नहीं है, और गुंडे के लिए कोई यह नहीं होगा